पलसुदेव कुटुमकम जिसका मतलब होता है पूरी दुनिया एक फैमिली है और आज भारत ये साबित कर रहे है कि दुनिया में चाहे जो भी हलात आ जाएं वो अपनी परमपरा से, अपनी संसकार से, अपनी विजारधारा से नहीं पलटेगा और आज भारत के इस कदम की वज़े से पूरी दुनिया में चोतरपा भारत की प्रसंसा हो रही है नमस्कार मेरा नाम जैरा पाठक है और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूस का डिस्टर ब्लाटफॉर्म कोरोना महमारी के इस दौर में पूरी दुनिया के अर्थ व्यवस्था की कमट बूट गए है पूरी दुनिया कोई भी ऐसा मौका नहीं चोड़ रही है जिससे कमाई की जा सके ऐसे में भारत ही वो ऐसा देश है जो अपने पडोसी देशों को वैक्सीन फ्री में बाट रहा है और भारत के इस जो मुहीम की पूरी दुनिया भर में प्रसंसा हो रही है हम आपको बता दें कि भारत ने अब तक कोविसील के टीके की 20 लाग खुराक बांगलादेश, 10 लाग खुराक नेपाल, 1,5 लाग खुराक भुटान, जबकि 1 लाग खुराक मालदीब को दिये है इसके अलावा 20 लाग खुराक भारत में ब्रजील को दी है इसके वज़े से ब्रजील ने भारत की खुब वावाई की है ब्रजील की तरफ से एक ट्विट किया गया है जिसमें हनुमान जी को दिखाया गया है और भारत का उसके इस कदम की वज़े से उनको धन्यवाद किया गया है अब ये tweet भी काफी दिलचस्प है जिसमें हनुमान जी को दिखाया गया है संजीवनी बूटी की जगा वैक्सिन को उठाय हुए दिखाया गया है अब व्रजील के लिए ये वैक्सिन संजीवनी बूटी से कम भी नहीं है ब्रजीली नहीं अमेरिका ने भी भारत के इस मदद करने की जो परंपरा है उसकी पतंसा कर रहा है अमेरिका के तरफ से ये बयान दिया गया है कि भारत एक सच्चे दोस्त की तरह अपने करतब्यों का पालन कर रहा है अब जब हम पड़ोसी देश की बात कर रहे हैं तो हम फिर यहाँ पाकिस्तान को कैसे छोड़ सकते हैं पाकिस्तान को लेकर भी भारत सिकार की तरफ से कहा गया है कि अभी तक पाकिस्तान की तरफ से किसी भी तरह की सरकारी या फिर वैपारिक तोर पर वैक्सिंग की मांग नहीं की गई है लेकिन अगर पाकिस्तान वैक्सिंग की मांग करता है तो तब भी भारत इस विशे में जरूर विचार कर सकती है बहराल हलाज जो भी हो लेकिन आज भारत की जो पूरी दुनिया में जो इस्तिती है वो काफी गर्व करने वाली है फिलाल के लिए इतना ही अगर आपको हमारा विडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए शेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले